गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं हूँ उषा ध्रुव अमरावती महाराष्ट्र से और welcome है आपका अपने चैनल Gardening With Usha पे। तो देखिए ये है सियाम गार्नेट वाटर लिली जो मैंने पॉट इन पॉट देखिए इसमें लगाए हैं और ये है लोटस। इसे मिरेकल कहते हैं और कुछ कहते हैं कि ये पिंक क्लाउड है। तो मुझे थोड़ा सा इस नाम में कंफ्यूज है कंफ्यूजन है। और ये देखिए इसकी जो बर्ड्स है ना वो कितनी बिग साइज़ है। तो ऐसे ही बहुत सारे पेटल के साथ ये खिला हुआ है और इसका कलर शेडिंग ना इतना ब्यूटीफुल है कि आप तो देख ही सकते हैं। तो भी अभी लोटस के फ्लावर खिल रहे हैं और शायद मैं इनको अगले हफ्ते रिपोर्ट करूँगी, तो जिनको भी चाहिए वो मुझसे ये मंगवा सकते हैं। तो आज का जो वीडियो है वो है Tubrose care के बारे में। तो मेरे यहाँ बहुत सारे कलर है जैसे कि आप देख देखते हो हमेशा। तो ये कुछ सिंगल पेटल वाइट कलर के Nishigandha है जिसे Tubrose भी कहते हैं, और दूसरे जो है वो डबल पेटल है, और तीसरे ये तीन कलर अभी मेरे पास रेड कलर हो गए हैं, एक लव, एक चेरी और दूसरा इस नाम है सिंड्रेला। तो इस तरीके के बहुत सारे अभी कलर मेरे पास है। और पिंक में भी single petal pink, double petal pink और येलो कलर, ये सारे कलर मेरे पास है। और इसमें फ्लावर जो देखेंगे ना, इसके कलर इतने ज़्यादा खूबसूरत है और ये तीनों कलर की वैरायटीज़ यहाँ पे आपको दिखाई देगी एक साथ। एक में बिल्कुल डार्क, फर्स्ट साइड में बहुत डार्क कलर है, दूसरे में रेड बहुत ही फ्रेश कलर है और तीसरे में सिंगल पेटल। ऐसे ही रेड के तीन शेड मेरे पास अब हो गए हैं। और ये सारे फ्लावर मेरे गार्डन में खिल चुके थे। सबसे पहले जो सेकंड नंबर वाला वो खिला था और इस बार मेरे गार्डन में अभी भी है ये डार्क मरून कलर का Nishigandha, जो अभी आपको मैं दिखाई दे दिखाई सॉरी दिखा रही हूँ। तो इसमें ये जो फ्लावर है ना, तो आ, सभी कहते हैं कि समर सीजन में ही इस पे फ्लावर आते हैं, लेकिन मेरे पास इतने सारे Nishigandha मैंने एक के बाद सारे जो पॉली बैग में है वो लगा दिए हैं। तो मेरे यहाँ तो बिल्कुल साल भर खिलते हैं, यानी जैसे उनके बीच में कुछ गैप लेते हैं और उसके बाद फिर से फ्लावरिंग शुरू होते हैं। और जहाँ तक मैंने अपने संडे गार्डन ओवरव्यू में दिखाया है तो बहुत बार Nishigandha मैंने साल भर आपको दिखाया है। बात करेंगे पॉट साइज़ की, तो इसकी जो जड़ें हैं वो बहुत ज़्यादा गहरी नहीं जाती, इसलिए बहुत गहरा पॉट इसे नहीं चाहिए। 10 इंची में बहुत इजीली लग जाएगा। और बिल्कुल साल में ना आप एक बार इसे रिपोर्ट ज़रूर कीजिए, क्योंकि इसकी जो बल्ब की ग्रोथ है ना वो बहुत ज़्यादा स्पीडली होती है और एक ही साल में ये पूरा गमला, गमला जो है बहुत ही ज़्यादा भर जाता है। तो साल भर में कोई भी Tubrose हो तो उसे आप निकाल के उसी गमले में लगाइए, लेकिन आप सबको मल्टीप्लाई करके उस बल्ब को अलग-अलग कर दीजिए, क्योंकि अगर इसमें अगर फंग-, फंगस लग गया या ये सारे जो है रॉट होने लगे तो ये गल जाएँगे, क्योंकि इनकी जो बल्ब है उसी में जो पानी स्टोर रहता है, इस वजह से पानी का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है।
फर्टिलाइज़र की बात करें तो बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं चाहिए। आप तीन महीने में एक बार जो मैं बाकी सारे प्लांट को फर्टिलाइज़र देती हूँ देती हूँ वही आप दीजिए। और इसे आपको डायरेक्ट सनलाइट में रखना है, जहाँ पे इसे फुल दिन की सनलाइट मिल सके तो ये बहुत ही अच्छा ग्रोथ करेगा। और ये जो वैरायटी है, ये सिंगल पेटल सिंड्रेला वैरायटी है, जो मेरे यहाँ खिली थी। इसके फ्लावर्स देखिए बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। और ये जो है, ये है आ, ये चेरी है, जिसका नाम चेरी है और इसमें रेड कलर है। अभी ये कुछ दिनों पहले यानी महीना भर ये खिल चुके थे फ्लावर, एक के बाद एक के बाद ये सारे जो ऊपर की स्टिक है वहाँ तक फ्लावर आते हैं। और इनमें थोड़ी सी ना बहुत ही अच्छी प्यारी प्यारी सी मीठी मीठी सुगंध होती है। जैसे हमारा जो वाइट वाला है उसमें बहुत ही ज़्यादा फ्रेगरेंस होती है, उस तरीके की इसमें सुगंध नहीं होती है, बहुत ही माइल्ड इसमें सुगंध आती है। और ये देखिए, ये है सिंगल पेटल ट्यूबरोज और उसके बाद अभी मल्टी पेटल पे बहुत सारी कलियाँ आ गई हैं। तो ये है पिंक मल्टीपेटल और ये है सिंगल पेटल मल्टीपेटल। तो इस तरीके के ये सारे जो है अभी खिलना शुरू हो गया है और इनकी देखिए इनको आप पानी का अगर ध्यान रखेंगे तो इसमें तो ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं देना है। आप हफ्ते में एक बार इसे पानी डाल सकते हैं, कौन सा भी सीज़न हो, बस आप वीक में एक बार ही पानी डालना है, क्योंकि ज़्यादा पानी से इनके जो बल्ब है वो गल जाते हैं और धीरे-धीरे आपका पूरा प्लांट मर जाता है। ये जो रेयर कलर के Nishigandha है, इनके प्राइस मैंने लगभग 2000 में ये बल्ब लिया था, लेकिन अभी इसके रेट कम हो गए हैं, अभी डेढ़ हज़ार में ये मिल जाता है। मेरे पास जितने भी थे तो वो सारे मैंने सेल कर दिए हैं। जब भी मेरे पास अवेलेबल होंगे तो ज़रूर मैं आपको किसी वीडियो में मेंशन कर दूंगी कि इसके बल्ब अवेल है, अवेलेबल है। मेरे पास तीन पॉट में थे, तीनों के तीनों पॉट से अभी सिर्फ मदर प्लांट जो है वही बचा हुआ है। तो जब भी अवेलेबल होंगे तो वो आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पे अभी मेरे पास पिंक और डबल पेटल पिंक, वाइट और येलो, ये चार कलर अभी अवेलेबल है। जो तो इसमें आपको खाद कौन सी देनी है तो चलिए वो भी मैं आपको बताती हूँ। इनकी हेल्दी ग्रोथ के लिए मैं ये सारे फर्टिलाइज़र यूज़ करती हूँ जो आपको दो या तीन महीने के बाद देना है। तो जैसे ये देखिए, ये कंपोस्ट दो मुट्ठी मैंने ली है और उसके बाद ये जो कोई भी कंपोस्ट ले सकते हैं। उसके बाद ये है बोन मिल जो एक मुट्ठी ली है। उसके बाद ये नीम खली जो एक मुट्ठी ली है, ये है डीएपी, ये है इप्सम सॉल्ट, उसके बाद ये है फंगिसाइड। तो ये ये सारा मिक्स करके आप ऐसा सोचिए कि आपको साल भर में चार बार इसको डालना है, यानी तीन तीन महीने के बाद ये खाद आपको अपने Tubrose में देनी है। अगर आप उसकी सॉइल चेंज करते हो तो उसके बाद तो आपको एक बार सॉइल अगर चेंज कर दी तो उसके बाद तीन महीने तो कोई भी फर्टिलाइज़र डालने की ज़रूरत ही नहीं है। तो ये सारा मिक्स करके आप तीन महीने के बाद डाल सकते हैं।
और ये इतने जल्दी मल्टीप्लाई होते हैं कि देखिए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि किस तरह बिल्कुल यानी एकदम से ज़्यादा ये पूरे हेल्दी ग्रोथ कर रहे हैं। तो इनके बल्ब भी ख़राब होते हैं, इस वजह से आपको सिर्फ उतना ही ध्यान रखना है, ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करना है, पूरे सनलाइट में रखना है। महीने में यानी तीन महीने के बाद इनको फर्टिलाइज़र देना है। और ये रेड कलर ना बिल्कुल मेरे इमेजिनेशन से बाहर था, क्योंकि रेड Tubrose सिर्फ मुझे लगता था कि ऐसे ही पिक भेज देते हैं लोग, लेकिन रियल में जब ये फूल खिले ना तो मेरे तो खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा। और ये बहुत ही ज़्यादा यूनिक है और ये तीनों मेरे कलर मेरे पास है। तो जिस सेलर ने मुझे दिया था सच में आ, वो जेन्युइन सेलर है, तो ऐसे ही सेलर मुझसे जुड़े हैं, इस वजह से मैंने रीसेलिंग शुरू कर, कर दी है। और रीसेलिंग इसलिए शुरू कर दी है क्योंकि लोगों को समझ में नहीं आता था कि कौन सा प्लांट कौन से मंथ में मंगवाना चाहिए। तो देखिए एक जब मैंने क्लाइंट को एक Tubrose का ऑर्डर था उसको देना था, तो ये एक पॉट मैंने फिर से खाली कर दिया। ऐसे मेरे पास तीन पॉट थे। तो देखिए ये स्टिक जो थी फ्लावर की, इसे मैंने कट कर दिया है। तो इसी तरह से आपको इसके प्लांट की रिपोर्टिंग भी करना है। अभी इसके बहुत सारे बल्ब मल्टीप्लाई हो गए हैं और कुछ सिर्फ छः महीने के बाद का ये रिजल्ट है। मैंने शायद अप्रैल या मई में मई में ये बल्ब लिया था और यहाँ पे नाम भी लिखा है चेरी Tubrose और बिल्कुल सेम जो आईडी मुझे मिली थी तो वही आईडी खिली हुई है। तो इसके साथ देखिए थोड़ा सा इस पॉट को आपको ऐसे, और उसी के बाद जो है ना इसके रूट बहुत ज़्यादा, देखिए छोटा सा पॉट है, इसे मैंने फाइव इंची में लगाया था, बिल्कुल छोटा सा मुझे 2000 का बल्ब मिला था। और इसकी ग्रोथ जैसे मैंने कहा कि बहुत ही स्पीडली बढ़ती है। तो ये सारा सिर्फ चार या छः महीने के बाद का रिज़ल्ट है जो इतने अच्छे से ग्रो हुआ है। और इसके सॉइल, इसके लिए सॉइल मिक्स भी मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी सॉइल मिक्स लेनी है कि आपका जो पौधा है वो भी इसी तरह से हेल्दी ग्रो करेगा। इसे पॉट से मैंने बाहर निकाल लिया है। तो धीरे-धीरे हमारे हम जो है ना इसकी मिट्टी ऐसे थोड़ी सी इसको अच्छे से ढीली कर देंगे। आपकी हिंदी में क्या कहते हैं इसे। और देखिए सॉइल मिक्स इतना वेल ड्रेन और इतना देखिए पूरे से इस वजह से सारा जो है वो इजीली निकल गया है। तो देखिए सॉइल इसमें लिए कंपोस्ट, उसके बाद कोकोपीट, उसके बाद राइस हस्क, उसके बाद सॉइल, उसके बाद सैंड, और ये सारा मैंने सेम रेशो में लिया हुआ है। और उसके बाद मैंने डाले इसमें नीम खली, इप्सम सॉल्ट, डीएपी और इसमें डालना था बोन मिल और फंगिसाइड। तो फंगिसाइड जो रह गया था वो ये डाल दिया है। तो चलिए अभी जो प्लांट मैंने निकाले थे उसको अभी डिवाइड करते हैं। तो ये देखिए ये स्टिक मैंने तोड़ दी है और इसे मैं पानी में रखूँगी क्योंकि दो चार दिन या वीक, पूरा वीक ये फ्लावर रह जाएंगे। तो धीरे धीरे से इसकी सॉइल मैंने निकाल दी है थोड़ी थोड़ी करके। और ये देखिए कितनी वेल ड्रेन और बहुत ही पोरस ये सॉइल सभी हो चुकी है अभी। तो इस तरह से अगर मिट्टी बनाएंगे ना तो कोई भी पौधा बहुत ईजीली हेल्दी ग्रोथ करेगा। और जितने मेरे ट्यूबर या बल्ब के जो भी प्लांट हैं वो सेम इसी सॉइल मिक्स में मैंने लगाए हैं। इस वजह से इसमें ज़्यादा फ्लावर भी आते हैं और इनकी जो ग्रोथ है ना वो बहुत ही स्पीडली होती है। तो सभी सॉइल तो मैं इसे निकाल लूँगी। सभी बल्ब को देखिए मैंने अलग कर दिया है और नीचे से इसके रूट निकाल कर सॉरी रूट को कट करके मैं ये सारे प्लांट जो है वो लगा लूँगी। अगर आप पूरे ये लीव्स भी कट कर देते हैं तो भी बहुत ईजीली ये ग्रोथ होता है, क्योंकि ये लगाने के बाद सबसे पहले तो जितने भी आपको ग्रीन अभी पत्ते दिख रहे हैं फिर भी वो कुछ ही दिनों में येलो हो जाते हैं, लेकिन इनको, इनके बल्ब को कुछ भी नहीं होता और बहुत ईजीली इनके सारे जो बल्ब है वो, वो लग जाते हैं। मिनिमम आठ दिन इसे आपको अभी शेड में रखना होगा। तो इस एक जो ट्यूब से बहुत सारे प्लांट अभी लग गए हैं। अभी साल भर लगता है पूरा गार्डन मेरे रेड ट्यूब रेड Tubrose से भर जाएगा। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, happy gardening, stay safe.